Hello guys, welcome to IT power. दोस्तों, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने CUET फॉर्म फिल करने की डेट एक बार फिर से बढ़ा दी है। तो CUET के फॉर्म करेक्शन किए जा रहे थे, लेकिन इसी बीच एक नोटिस आया है कि CUET फॉर्म फिल करने की डेट फिर से बढ़ा दी गई है। स्टूडेंट एनटीए को मेल कर कर के डिमांड कर रहे थे कि फॉर्म फिल करने की डेट फिर से बढ़ाई जाए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का फॉर्म फिल करने से रह गया था CUET का। तो इसीलिए CUET इसीलिए एनटीए ने स्टूडेंट की मांग को पूरा करते हुए फॉर्म फिल करने की डेट फिर से बढ़ा दी है। और, और अब आप कब से कब तक फॉर्म फिल कर पाएंगे CUET के, हम इस नोटिस को देख लेते हैं। यहाँ पे नोटिस देख सकते हैं, ये ये 27 मई को नोटिस आया है एनटीए की तरफ से, यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की तरफ से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है साफ साफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट को एक और अपॉर्चुनिटी दी गई है, submit their application form CUET UG 2022, यानी स्टूडेंट की डिमांड को पूरा करते हुए CUET के फॉर्म फिल करने का एक और मौका दिया गया है। यहाँ पे अब मैं डेट बता देता हूँ आपको कब से कब तक फिल कर पाएंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो ड्यूरेशन रहेगी 27 मई से लेकर 31 मई 2022 तक आप फॉर्म फिल कर पाएंगे। ये 31 मई को आप रात के 9 बजे तक फॉर्म फिल कर पाएंगे। तो, तो जिन स्टूडेंट के फॉर्म फिल करने से रह गए हैं CUET के, वो अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। आप इस नोटिस को अगर खुद देखना चाहते हैं तो आप कैसे देख पाएंगे, मैं बता देता हूँ। यहाँ पे आपको, आपको जाना है CUET की, CUET की वेबसाइट, आप यहाँ पे देख सकते हैं C U E T dot Samarth dot A C dot in, इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से वेबसाइट दिखेगी। फिर यहाँ से आप ये देख सकते हैं पब्लिक नोटिस को आप डाउनलोड कर सकते हैं इस लिंक पे क्लिक करते हुए, और ये नोटिस डाउनलोड हो जाएगा। आप इसको देख सकते हैं, ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है। डेट फिर से बढ़ा दी गई है CUET की। लेटेस्ट जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.